इस वीडियो में फ्रेंट्स मैं आपको बताने माला हूं document scan कैसे करें तो फ्रेंट्स आप किसी भी document को अपने font से scan कर सकते हैं जाए भाए आपकी markawasite हो आपकी passport size photo हो, signature हो, कुछ भी हो आप सबी document को अपने font से scan कर, एक PDF फाइल बना कर अपने font में रख सकते हैं और जरूरत पढ़ने पर आप उन डोकुमेंट्स का यूज़ भी कर सकते हैं तो इसके बारे में डिटेल्स में जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखीगा क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो चलिए वीडियो को शुरू करते वीडियो में आगे बंजने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले सब्सक्राइब के बगल में एक बेल आइकन होगा उसे भी प्रेस करके औल पर स्लेक कर ले जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टैमपर मिलती रहेगी तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप प्ले स्टोर उपन करें और इदर टैप करें डोकुमेंट स्केनर उसके बाद थोड़ा नीचे आईए और यह वाली अप्लिकेशन Microsoft Office Lens PDF स्केनर इससे आप इंस्टोल कर ले इंस्टोल होने के बाद इससे उपन करें इदर पर्मीशन्स को अलाओ कर दें उसके बाद स्टाड स्केनिंग पर क्लिक करें इदर आप नेक्स्ट कर दें इदर फिलाल के लिए आप डोंच सेंड ऑप्सिनल डेटा पर क्लिक कर लें सारी प्रोसेस होने के बाद यह इस आप का ओंपेज है इदर आप डोकुमेट को कुछ इस तरह सामने रखेंगे और इस औरेंज रेक्टेंगल और पेपर को एड़ेस्ट करेंगे प्रोपर विय में होने के बाद इसकी एक फोटो क्लिक कर लें टैप करते ही आपके डोकुमेट की एक फोटो क्लिक हो जाएगी इदर आप इसे मैनुली भी एड़ेस्ट कर सकते हैं वन्ना या एप्लिकेशन प्रोपर विय में एड़ेस्ट कर देगी अगर आपको लगता है कि फोटो सही लग रही है तो आप कंफर्ब पर क्लिक करें टैप करते ही आपका डोकुमेंट प्रोपर वे में स्कैन हो जाएगा इदर एड़ पकले करके आप और भी फोटो को एड़ कर सकते हैं फिल्टर पकले करके आप पेज के कलर को एड़ेस्ट कर सकते हैं crop पकले करके आप page को दोवारा से crop करके adjust कर सकते हैं more पकले करके आपको और भी कई सारे option मिल जाएंगे जैसे कि आप page को rotate कर सकते हैं delete कर सकते हैं किसी भी text को add कर सकते हैं जैसे कि text पकले करके आप कुछ भी लिखकर इस page पर add कर सकते हैं सारी सेटिंग करने के बाद दन पर क्लिक करें इधर पहले आप अपने डोकुमेंट्स का टाइटल चूज कर लें फिर इधर से आप चूज कर लें कि डोकुमेंट को आप किस फॉर्मेट पर सेफ करना चाहते हैं तो आप सिंपल पीडियाप को चूज कर लें सेव करते ही आपकी PDF फाइल रेडी हो जाएगी फिर इसे आप कहीं भी सेयर कर सकते ये तो मैंने आपको सिर्फ एक डोकुमेंट स्केन करका दिखा है आप कई सारे डोकुमेंट्स को स्केन करके उसकी भी PDF फाइल बना सकते हैं कुछ इस परकार जो अभी आप देख रहे हैं ये PDF फाइल मैंने इसी एप से क्रेट की है तो सेम इसी तरह आप भी अपने सारे डोकुमेंट्स को एक PDF में स्टोर करके उस PDF पर लॉक लगा कर अपने फॉन में रख सकते हैं So guys I hope इस वीडियो से आपको कुछ तो फाइदा हुआ होगा अगर वीडियो पसंद आए तो इसे एक लाइक कीजे चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कीजे और अगर आपको कुछ डाउट हो तो वह आप कमेंट करकर पूछ सकते हैं